हेलो फ्रेंड्स आप सभी को स्वागत है दानभीस कीचेन मैजिक में आज हम गनपती जी के स्वागत के लिए बहुत ही सुन्दर सी मिठाई मोदक बनाने वाले हैं आप देख सकते हैं कितना चोकलेटी है मन कर रहा होगा ये क्रीम में घुसके आप इसको खा लें सही में ये बहुत ही टेश्टी है और डिलीसियस है मोदक तो हम कई तरह कैसे बनाते हैं पर ये वाला मोदक खुछ अलग है और बहुत ही कम चीजों से बनने वाली है और बीना गैस जलाए और कम ही मेहनस से जटपड बनने वाली है तो स्टार्ट करते हैं तो यहां पे मैंने ओरियो ब कितने बिस्केट्स है और देखे यहां पर यहां पर यहां पिक्ट में हैं पाँ बिस्केट्स तो साथ चारों बंगे मिला को का 20 टवेंटी बिस्केट और आप चाहें तो अपने पसंद का कोई साभी बिसकीट यहां पे ले सकते हैं, पर अंदर क्रीम होना चाहिए बिसकीट में, मुझे Oreo बिसकीट का टेस्ट अच्छा लगता है, तो मैं यहां पे Oreo बिसकीट ले हुँ, तो अब हम चलते हैं नेक्स प्रोसेस की तरब, तो बिसकीट को हम इस तरह से दो पार्ट करेंगे, इसी तरह से अलग कर देंगे तो देख़ेंस सारे बिस्केट के हमने यहाँ पर क्रीम निकाल लिये है तो देखें यहाँ पर obsessed को हमे अलग कर लिया है अभी हम चलते हैं next process की तरण तो जो बिस्केट है इसका हम छोटा-छोटा हम टूकरा करेंगी ताकि यह जब हम scratch 컨्स आसानी से grind हो जाएगा अभी हम एक mix जार लेंगे और इसमें जो बिस्किट के पीसे से उसको डाल लेंगे और इसका हम एक fine powder बनाएंगे और देखिए यहापे मैंने इसको grind करते हैं कि तना अच्छा हम अधे हम मोदऒग बनाएं तो उसमें कोई नम्स नहां आए और हो अच्छे से मोदग बन जाएं तो हम चलनी लेकिए इसको अच्छे से च्छाल लेगे और देखिए इसमें जो बड़ा बड़ा pieces बच गया है हम वापस से इसको grinding jar में लेके इसका वापस से एक fine powder बना लेंगे और ये powder को हमें वापस से छाल लेंगा है जो भी extra pieces है वो निकल जाएगा और देखिए इसी तरह से हमने यहाप एक फाइन पाउडर रेडी कर लिया है अब आम चलते हैं इसके डो बनाने की प्रोसेस में तो मैं यहां पर ले रहे हूं दो चम्मज घी अब चाहितों बटर का भी यूच कर सकते हैं और यह बिल्कुल रोम टेंपरेचर पर है और फिर मैं यहां पर लोंगी तीन से चार चम्मज मलाई या दूद भी आप ले सकते हैं और यहां पर मैंने धंडा दूद का यूच किया है तो धीरे धीरे करके हम इसको इस तरह से डो बना लेंगे बिल्कुल लाटे की जैसा जैसे हम आटा गूंदते हैं उसी तरह से इसको गूंद के एक अच्छा साम डो बना लेंगे आपकी मर्जी है आपको इसको चिखना करना है या अइसी रखना है पर थोडा चिखना करने से इसमें साइन आ जाता है तो आप हम चलते हैं इसकी स्टाफिंग बनाने के प्रोसेस में तो जो हमने बिश्किट से क्रीम को अलग करके रखा था उसमें हम मिलाएंगे एक पैकम मिल्क पाउडर मैंने यहां पर 10 रूपीस का अमुल पाउडर आता है उसको एड़ कर रही हूं आप चाहे तो अपनी पसंट प्राइस में कोई साथ भी ड्रूट्स भी एड़ कर सकते हैं अगर आपको यह बैंडिंग अगर थोड़ा सुखा लगे तो यहां पर एक या दो चा के बैंट हो जाता है तो देखी इसी तरह से हमें इसका एक डो बना लेना है अब हम इसका छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे देखी इसी तरह से हम छोटे छोटे चिकना करके बॉल बना लेंगे यह एक इंच के करीब का छोटा छोटा बॉल है और यह बना देने से क्या है हम जो मोदख बनाएंगे उसका हllुदी हो जाए गा तो हम मोदग बनाने में सब्सक्राइब वार्या देहाप तो देखें हमने यहां पे सारे बॉल्ल को हुरा है जिखें हम हमारे दूसरी अधर ब्रसियुद chests के तरफ अज हम बनाएंगे बिना मोल्ट के मोदग तो हमें क्या करना है हाथ में थोड़ा सा घी ले लेना है और हाथ में चारो तरफ इसको मरसल लेना है ताकि जब हम मोदग बनाए तो हमारे हाथ में ही चिपके नहीं और जो डो है उसमें से थोड़ा सा पॉर्सान लेके इसको चिखना कर लेना है और प कि वलएंगे अब सब्सक्राइब न देंगे अब या यह छिए अनधर यह क्यों लेकly च्छेसट कर लेंगे लिए इसको रखेशना सके सजक्ति केंचुपांची मगिए अब हम यह बुदा है यह 혼ग का सेप देने के लिए इसको पॉइंटर सेप देंगे और साइट में से भी इसको इस तरह से चीटना करदेंगे और नीचे से इसको फ्लैट कर देंगे ताकि ये अच्छे से स्टैंड कर सके लीखी कितना सुंतर यहां पर मौदग बनके रेडी हो चुका है कितना प्यारा लग रहा है ना चोकलेटी इस इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं या फिर हम इसको एक डीजाइन भी दे सकते हैं जैसे मोदक में होता है तो हम क्या करेंगे जो फॉक होता है पाटा वाला चममाच उसको लेके हम साइट में ऐसे चारो तरफ से करकर या इस이면 दे सकते हैं देखिए ये सैइट में हम इसको प्रेज करकर करके देबबी डिजाइन देगे तो देखिये यहाँ पे बनके ready की चुका है देखिये, मैं अभी एक दूसरा मोदग याँ पर बना के दिखाती हूं तो ही same process में हम पहले इक पेडा से खेंगा कर लेंगे उसको flat कर लेंगे और अंदर stuffing डाल के वापस से उसको प्रेज करकर के पेडा से खेंगे और वापस से हम उसको मोदक का सेप देंगे बिल्कुल वही सेम प्रोसेस उसी तरह टीप को हमें पॉइंटर रखना है और चारो तरप से चिकना कर लेना है और नीचे से भी इसको फ्लैट कर लेना है और अभी हम इसका जो डीजाइन है मैंने यहाँ पर बटर नाइफ का यूच किया है और देखिए इसी तरह हम प्रेस करकर के इसको डीजाइन देंगे अब चाहिए तो तुटपीक या चमच किसी के साथ भी यह डीजाइन को बना सकते हैं और देखिए यहाँ पर कितना सुन्दर हमारा मोदग बनके रेडी हो चुका है तो इसी तरह हम सारे ही मोदग को त्यार कर लेंगे यहाँ पर मैंने सारे मोदग को त्यार कर लिया और देखें यहां पर कितने प्यारे प्यारे क्यूट से मोदग हमारा बनके रेडी हो चुका है कितना सुंदर लग रहा है देखते से ही खाने का अमन करेगा बहुत ही आसान बहुत ही टेश्टी और डिलिसियस हमारा ओरियो बिस्किट का मोदग यहां पर रेडी हो चुका है पच्चों से लेके बड़ों तक बहुत ही ज्यादा पसंद आता है सबको और इसी तरह से आप फ्रेंड्स यह मुदक को आप गणिश चाचुर्थी पर बपा के लिए भोग में पूरियो मुदक बना के तियार कर सकते हैं अब आता है सबसे इंपोटेंट पर्ट इसको मैं काट के दिखाती हूं कितना बहतरीन बना है कितना टेश्टी यम्मी लग रहा है देखिए इसके अंदर जो फिलिंग हमने बरी है लग रही है बिल्कुल माउट वाटरिंग कितना बहतरीन लग रहा है पर मजा नहीं आता है जब तब हम उसको तोड़ते नहीं है खाते नहीं है देखिए देखिए कितना सॉब्ट है कितना अच्छे सी तूट रहा है यह कितनी सॉब्ट है देखिए और कितनी आपको भी लग रहा होगा आपको भी फील आ रहा होगा कितनी टेश्टी बनी है यह इसको ट्रेयर जरू किजिए फ्रेंड और हैपी गनिष चतूर्थी थैंक यू फर वाचिंग